चलो स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन को सबसे पहले मैं यहाँ से शेयर कर लेता हूँ। जो हमारा पिछला लेक्चर हुआ था, पहला लेक्चर Java का, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन देखा था कि Java लैंग्वेज को बनाया किसने, मैंने बताया था आपको जेम्स गोसलिन ने बनाया था, नाइनटीन नाइन्टी वन में बनी थी उस, और जो उसका पहला वर्जन आया था Java का वो 1996 में आया था। इसके बारे में भी मैंने आपको बताया था। दूसरी बात, Java के प्रोग्राम करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट पहली स्टेप ये है कि आपको Java का प्रोग्राम लिखना पड़ेगा, मतलब प्रोग्राम की जो भी लाइंस होंगी वो लिखनी पड़ेंगी। लेकिन सेव करते समय एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आपके फाइल का नाम आपने होम रखा हुआ है तो होम डॉट Java एक्सटेंशन देना पड़ेगा। Java के प्रोग्राम के एक्सटेंशन Java होता होते हैं, और c programming के लिए तो डॉट सी आपको पता है, सी पी पी के लिए डॉट सी पी पी आपको ये भी पता है, लेकिन Java के लिए डॉट Java देना है। दूसरी बात, इस प्रोग्राम को कंपाइल करने की ज़रूरत पड़ेगी, इसीलिए आपको एक कंपाइलर डाउनलोड करना पड़ेगा इंटरनेट से। अभी मैं डाउनलोड करता हूँ Java का कंपाइलर, किस लिए? ताकि एक नई फाइल वो बना के दे और उस फाइल का नाम होगा होम डॉट क्लास फाइल। ये फाइल क्रिएट होगी और ये फाइल वो बना के देगा आ, कौन? कंपाइलर। उसके बाद की बात मैं आपसे ये बताता हूँ कि इस फाइल को रन करने के लिए हमें ज़रूरत होगी जेवीएम की। जब हम डाउनलोड करेंगे Java को तो कंपाइलर और जेवीएम दोनों इंस्टॉल हो जाएगा डायरेक्टली। कैसे डाउनलोड करना आपको वो भी बताता हूँ, प्रोग्राम लिखना कैसे है उसके भी बारे में बात करेंगे। और इस फाइल को यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम पे रन किया जाएगा, क्लास फाइल को। बस इतना याद रखो, जेवीएम रन करके देगा आपको, जिसे इंटरप्रेटर भी बोलते हैं, मतलब उसके अंदर इंटरप्रेटर होता है, इसलिए मैं डायरेक्टली बोल रहा हूँ कि जेवीएम इंटरप्रेटर जैसे काम कर रहा है, लेकिन उसके अंदर होता है वो। तो ये प्रोसेस है पूरी, कैसे डाउनलोड करना मैं आपको बताता हूँ। हाँ, एक बात पहले डाउनलोड करना बता देता हूँ आपको। या तो coding seekho ऐप आपके पास ऑलरेडी है, उस ऐप में जाओगे तो आपको वहाँ फाइल स्टडी मटेरियल में देखोगे तो Java का ऐप सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लो, या फिर आप यहाँ लिखो Java डाउनलोड, बस इतना सर्च करो। यहाँ पे आने के बाद देखो download Java for Windows. Oracle नाम की कंपनी ने 2010 में सन माइक्रो सिस्टम्स को एक्वायर किया था। मतलब पहले जो Java ये प्रोडक्ट था वो सन माइक्रो सिस्टम्स का ही था, मतलब उसी कंपनी का है। लेकिन जब सन माइक्रो सिस्टम्स को ही एक्वायर कर लिया ओरेकल ने, अब तो वो ओरेकल का प्रोडक्ट हो गया। तो इसलिए इस समय Java जो है ओरेकल। एक बात बताता हूँ कि एंड्रॉइड जो गूगल ये कंपनी है, इनके बीच में ओरेकल के बीच में पहले से अच्छा नहीं था। ये जो दो कंपनीज हैं, एक ओरेकल और दूसरी गूगल, जिसके वजह से क्या हुआ, जब से 2010 के बाद से Java को ओरेकल ने एक्वायर किया, तब से Java का यूज़ गूगल ने कम कर दिया, करते हैं अभी भी बहुत, लेकिन कम कर दिया पहले के मुकाबले। और उन्होंने एक लैंग्वेज लॉन्च की थी जिसका नाम कोटलिन था। मतलब इस समय जो आप एंड्रॉयड सीखते हो, एंड्रॉयड में पहले Java यूज़ होती थी बहुत, अभी भी होती है, Java with Android with Java ऐसे बोला जाता है, या फिर अब कोटलिन आ गया है। कोटलिन, कोटलिन आप देखोगे कभी भी एंड्रॉयड सीखोगे, एंड्रॉयड भी एक लैंग्वेज जब आप उसको सीखोगे तो आपको पता चलेगा कोटलिन के बारे में। दूसरी बात, कोटलिन के अलावा एक फ्लटर, ये भी एक लैंग्वेज है। इस टेक्नोलॉजी में आप iOS के भी एप्लीकेशन बना सकते हो और एंड्रॉयड के भी, दोनों, इसकी क्रॉस प्लेटफॉर्म। सबसे खास बात ये है जो फ्लटर है वो तो दोनों चीज़ हो जाती है। तो बहुत सारे डेवलपर अब फ्लटर डेवलपमेंट मतलब बनना चाहते हैं, फ्लटर डेवलपर बनना चाहते हैं, ताकि उन्हें दोनों चीज़ें मिल जाए और उनकी सैलरी ज़्यादा हो एज़ कंपेयर टू दूसरे, थोड़ा सा फ़र्क होता है सैलरी में। तो ये चीज़ हो गई। हाँ, आप जब देखोगे एंड्रॉयड को तो उसमें Java यूज़ होती थी पहले, अभी भी यूज़ करते हैं कम, लेकिन जैसे कोई कोई कंपनीज यूज़ करती हैं होता है, लेकिन थोड़ा पहले के मुकाबले तो कम ही है। अब उन्होंने अपनी खुद की लैंग्वेज निकाली कोटलिन, जो उससे ज़्यादा बेटर आज भी Java ही है, स्पीड के मामले में भी, फीचर्स के मामले में भी। लेकिन गूगल का प्रोडक्ट है कोटलिन, तो उसका भी मार्केट बढ़ ही रहा है क्योंकि उनके पास उस तरीके की स्ट्रेटजीज़ हैं, उसके ऊपर वो काम करते हैं। तो वो एक चीज़ हो गई। अब देखो यहाँ पे ये Java डॉट कॉम पे जाके भी कर सकते हो। ओरेकल पे मैं जा रहा हूँ, ओरेकल Java Downloads पे मैंने क्लिक किया, अगला पेज ओपन होगा। ये देखो, ये पेज भी Java में ही बना हुआ है। बहुत सारे एप्लीकेशंस आप देखोगे Java में बने हुए हैं, ट्विटर भी है Java में, बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं। तो स्पीड के मामले में तो बहुत अच्छी स्पीड प्रोवाइड करता ही है। अब आपको डाउनलोड कौन सा करना है, ट्वेंटी की जगह सेवनटीन करो तो ज़्यादा अच्छा होगा। सेवनटीन वाला स्टेबल है, ट्वेंटी तो अभी आया हुआ है, यूज़ किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ठीक है सेवनटीन करो आप। एट भी कर सकते हो, Java एट आजकल हर कंपनी में इस समय एट ही यूज़ हो रहा है, Java एट। एट के बाद और वर्जन्स आए, लेकिन Java एट यूज़ कर सकते हो या तो ठीक है इसको डाउनलोड करना, लेकिन आपका ऑपरेटिंग सिस्टम लिनक्स हो तो ये वाला करना, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम हो तो ये वाला डाउनलोड करना। विंडोज़ है मेरा तो मैं ये वाला कर रहा हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्सटी फोर इंस्टॉलर, कोई भी कॉम्प्रेस फाइल कोई भी करो, चलो इंस्टॉलर करता हूँ। इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हो एक साइड में डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। कुछ भी नहीं करना है, ये जो सेटअप मेरे पास ऑलरेडी है, मेरे में Java ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, और बस आपको करना क्या है, डबल क्लिक करना है उस पर, next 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 finish, खत्म, और कुछ नहीं, ना कोई चेक मार्क करने, कुछ नहीं करना, बस नेक्स्ट नेक्स्ट करना है। ऐसे इंस्टॉलेशन होता है। आज सुबह मैं एक Java का प्रोग्राम पढ़ा रहा था, मैं दिखाता हूँ। सुबह आज हम बात कर रहे थे सुबह कुछ चीज़ों के बारे में, मैं आपको दिखाता हूँ, हमें भी वो पढ़ना है। एक Java का लॉगिन स्क्रीन का एक प्रोग्राम था, ये देखो सुबह की जो मेरी बैच है फेब्रुअरी वाली, इसमें मैंने यहाँ पे वो प्रोग्राम है, लॉगिन नाम है उसका। ये देखो प्रोग्राम का कहाँ गया लॉगिन, ये देखो ये प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम है, इसे ओपन करता हूँ। नोटपैड में ही मैं टाइप करता हूँ, मैं कोई सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं करता, नेटबीन्स भी यूज़ नहीं करता, इक्लिप्स भी यूज़ नहीं करता, नोटपैड, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा सीखने को मिले। खुद से टाइप करता हूँ, वहाँ पे कोड रेडीमेड मिलते हैं, नहीं मैं वो नहीं सिखाता, खुद से ही टाइप करूँगा, एक एक लाइन खुद टाइप करूँगा, एक एक लाइन आप भी पढ़ोगे, आपको ज़्यादा सीखने को मिलेगा। वो बाद में जब प्रोजेक्ट की बात आएगी तब उसको देखेंगे, लेकिन आज आपको ये पता होना चाहिए। ये देखो ये प्रोग्राम हमने पूरा टाइप किया हुआ है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है। अब इस प्रोग्राम को मैं आपको रन करा के दिखाता हूँ। ये देखो ये प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम है, इसको रन करता हूँ। रन करने के लिए Java में कैसे करते हैं अभी सिखाऊंगा मैं, अभी मैं डायरेक्टली रन करता हूँ, अब बताऊंगा, ये एक एक प्रोसेस बताने वाला हूँ आखिर में इसका मतलब क्या होता है, मैं इस तरीके से कैसे रन कर रहा हूँ। यहाँ सीएमडी लिख के रुको आएगा। अब यहाँ लिखता हूँ Java, उस प्रोग्राम को रन करता हूँ, उसका नाम है लॉगिन एस, बस एंटर दबा रहा हूँ, कंपाइल किया हुआ है इसलिए देखो ये प्रोग्राम है। इस तरीके का ऐप बनाया मैंने, एकदम बेसिक जस्ट सिखा रहा था, इमेज वगैरह सेट करना। इसके पीछे पासवर्ड है, लेकिन मैंने लास्ट में इमेज डाल दी थी पढ़ाते समय, इसलिए दिख नहीं रहा है। हाँ, लेकिन जब मैं किसी बटन पे माउस ले जाऊंगा तो उसका कलर बदलेगा, माउस वहां से हटेगा तो वापस से वैसा हो जाएगा, वाइट हो जाएगा। सॉरी, मैंने वाइट सेट किया था कि जब माउस हटे तो वाइट हो जाए, जाए तो रेड, हटे तो वाइट। ये देखो इधर ब्लू हो जाए, हटे तो वाइट, ग्रीन हो जाए, हटे तो, मतलब सब कुछ कर सकते हो आप। ये जस्ट एक छोटा सा ऐप था, आ, हमने लॉगिन स्क्रीन, हाँ लॉगिन अगर मैंने यहाँ पे कुछ एंटर कर दिया, मुझे लगता है ये सही नहीं है, क्लियर पे दबाऊंगा तो एक और यहाँ पे आपको एक विंडो दिखाई देगी, क्लियर्ड सक्सेसफुली। ज़रूरत नहीं थी इसकी, लेकिन मैं मुझे ये भी पढ़ाना था, इसके लिए मैंने वो भी बता दिया। फिर मैंने ये बताया ऐड बटन, अगर गलती से आपने दो नंबर्स डाल दिए यहाँ पे और 67, तो यहाँ पे ऐड करूँगा तो इधर लिखा हुआ आएगा एडिशन इज 112। अगर एडिशन कर दी तो, अगर मैंने लिख दिया कुछ और और ऐड की जगह लॉगिन बटन दबा दिया तो आएगा लॉगिन अनसक्सेसफुल, क्योंकि गलत है, क्योंकि मैंने यूज़र नेम पासवर्ड कुछ अलग रखा हुआ है प्रोग्राम में, मुझे देखना पड़ेगा, शायद एडमिन और 1234 है, 1234 लॉगिन, हाँ अभी सक्सेसफुल आया, लेकिन ये पेज बंद हो नया खुले, ये कोड मैंने बनाया ही नहीं अभी, इसीलिए इतना ही दिख रहा है। वो तो लेबल सेट किया था इसलिए लेबल दिख रहा है, क्लियर कर दूं, क्लियर, लेबल भी क्लियर हो जाएगा, लेबल को भी क्लियर। पिछली बार मैंने क्या किया था, क्लियर दबाने पे सिर्फ अंदर का पार्ट क्लियर होता था, लेबल नहीं होता था, तो हमने फिर से कोड में चेंज किए, हर एक चेंजेस टाइप करके ही किए हुए हैं। ये सब रेडीमेड प्रोग्राम अगर आपको बनाना है तो अब देखो, अब वो सॉफ्टवेयर एक बार आपको दिखाता हूँ, नेटबीन्स और इक्लिप्स जिसमें Java के प्रोग्राम किए जाते हैं। रुको, ये करना कैसे, ये सब तो मैं आपको सिखाने ही वाला हूँ। ये देखो मेरे पास एक सॉफ्टवेयर अपाची नेटबीन्स, जिसमें मैं प्रोजेक्ट बना रहा हूँ।
ये वाला सॉफ्टवेयर आपको प्रोजेक्ट बनाने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो, इक्लिप्स को यूज़ करते हो, कर सकते हो, जो कंपनी में यूज़ होता है, चलता है, ये भी कहीं कहीं यूज़ करते हैं, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई भी यूज़ करो, सब अब कंपनी अपने हिसाब से यूज़ करती है। अब इसके अंदर भी मैंने जो प्रोजेक्ट बनाया हुआ है उसमें भी आप देखोगे सब रेडीमेड है, प्रोग्राम कुछ लिखने की जरूरत नहीं। दिखाता हूँ, जैसे कि अभी आपको मान लेते हैं, रुको थोड़ा, पता नहीं अभी स्लो क्यों चल रहा है, दिखाता हूँ। हाँ, जैसे ये होम पेज कहाँ गया, होम पेज, होम पेज में देखते हैं क्या क्या दिख रहा है। प्रोग्राम लिखने की जरूरत ही नहीं है, बस चेंजेस करने पड़ते हैं। देखो ये सब दिख रहा है ना, ये सब क्या कोडिंग से नहीं किया, पिछली बार कोडिंग से किया था जो सुबह पढ़ा रहा था। ये तो मैंने देखो यहाँ से बटन चाहिए, उठाओ, ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ रख दो, आ गया बटन। ये देखो डायरेक्ट बटन का नाम चेंज करना है, इस पे मैं क्लिक कर दिया दो बार, इसलिए कोड आ गया उसका। कोड सब अपने आप आ जाते हैं, कुछ कोड लिखने की जरूरत ही नहीं है आपको, कोड आ जाएगा, बस बटन पे क्लिक करने पे क्या होना चाहिए ये लिखना पड़ेगा। बटन बनाना है, लेबल बनाना है, ये सब तो आप खुद ही कर सकते हो। देखो डिजाइन में आया, इसको डिलीट करता हूँ, इसमें सारी चीजें, कॉम्बो बॉक्स चाहिए तो इसको उठाओ, इधर लाओ, कॉम्बो बॉक्स है। देखो इसमें आइटम वन, आइटम टू आप सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी करना है वो सब हो जाता है। तो ये ऐसे सब रेडीमेड आपको मिल जाएगा, सारे कंपोनेंट्स मिल जाएंगे। वो कंपोनेंट्स उठा के फ्रेम में डालो, ये फ्रेम है पूरी, फ्रेम के अंदर एक एक चीजें डालो जो जो दिखना चाहिए, हो गया। ये तो और आसान है, ये जल्दी हो जाता है, उसमें टाइम लगता है, लेकिन वो आपको सीखना है, उसकी अंडरस्टैंडिंग अगर आपकी हो जाएगी तो आप यहाँ पे आपको कुछ लगेगा ही नहीं प्रोजेक्ट, और एकदम आसानी से आप दस दिन में पूरा प्रोजेक्ट बनाना सीख जाओगे, खुद बना लोगे दस दिन में पूरा प्रोजेक्ट। आप दूसरे को भी बना के दे सकते हो, अपने ही क्लास के अपने दोस्त का प्रोजेक्ट आप बना सकते हो। वो आएगा कोई कि मेरे पास बोलेगा कि सर आप फीस ले लो, आप बना दो, उससे अच्छा आप फीस लेके आप बना देना, उसी से आप ही बना लेना। मैं दे देता हूँ कभी कभी बच्चों को, मैं नहीं बनाता, टाइम ही नहीं होता, वो सर के पास भी टाइम नहीं रहा तो किसी बच्चे को दे देता हूँ, ये लो बना दो, उससे पैसे ले लेना, कर देते हैं बच्चे। सबको सिखा चुका हूँ, ऐसा कोई नहीं जिसको जमता नहीं मेरे पास प्रोजेक्ट बनाना, तो इसलिए वो प्रॉब्लम तो होने ही नहीं वाली। अब बात करते हैं कि इसके बारे में कि आखिर में इंस्टॉल करने के बाद प्रोग्राम हमें टाइप कहाँ करना है। टाइप आपको करना है नोटपैड में। आप नोटपैड प्लस प्लस भी डाउनलोड कर सकते हो, ऐप पे जाओगे वहां प्लस प्लस भी मिल जाएगा। प्लस प्लस और नोटपैड में फर्क क्या दिखाता हूं, नोटपैड प्लस प्लस दिखाता हूं, सेम होता है, थोड़ा सा फर्क होता है। ये देखो नोट, इसका इंटरफेस क्या क्या लिखा है, this file has been modified by another program, do you want to reload, yes. ये देखो कहीं और मैंने ओपन की थी, वो बता रहा है।
अब इसमें थोड़ा सा अच्छा दिखता है, कलर्स दिखते हैं प्रॉपर, मतलब ये थोड़ा अलग लगता है देखने में भी। तो इसके लिए आप इसको भी यूज़ कर सकते हो, दोनों सेम है। ये पिछले प्रोग्राम्स मैंने किए हुए हैं, ये देखो ये दिखाई दे रहा है, कैर का कलर बदल गया, न्यू का कलर, ये थोड़ा सा अलग लगता है। तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हो, थोड़ा जैसे फील आता है कि हम कोडिंग कर रहे हैं उसका। बाकी नोटपैड में भी करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नोटपैड में भी किया जा सकता है प्रोग्राम। ये देखो, हाँ, लेकिन अब रन कहाँ करे? पहले तो एक सॉफ्टवेयर हुआ करता था कोड ब्लॉक्स, वहां पे एक ऑप्शन होता था कंपाइल एंड रन। नोटपैड में नहीं वो ऑप्शन, इक्लिप्स में है, नेटबीन्स में है कंपाइल एंड रन, लेकिन मैं उसे यूज नहीं करने वाला, आपको वही सिखाना है ना मुझे अभी, इसके लिए वो नहीं। मैं रन करूंगा कमांड प्रॉम्प्ट से। यहाँ मान लेते हैं आपने प्रोग्राम लिखा, इसका कुछ तो नाम रखा होम डॉट Java, आपने रख दिया मान लेते हैं डेस्कटॉप पे, अभी है नहीं, मैं कंसीडर कर रहा हूँ डेस्कटॉप पे रखा होम डॉट Java. आपको कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना, सीएमडी सर्च कर लो, आ जाएगा। और सीएमडी आने के बाद आपको जो प्रोग्राम लिखना है वो यहाँ लिखना है, मतलब प्रोग्राम नहीं, मतलब कंपाइल करने की प्रोसेस यहाँ लिखनी है। कंपाइल करने के लिए अभी देखो, रुको, जब आप Java को इंस्टॉल करोगे तो क्या होगा पहले बताता हूँ। ये देखो, Java को इंस्टॉल करने के बाद सबसे पहले मैं अपने फोल्डर में जाता हूँ। ये देखो Java कहाँ इंस्टॉल हुआ है, सी ड्राइव के अंदर Java मेरा इंस्टॉल हुआ है, दिखा देता हूँ। सी ड्राइव, उसके बाद प्रोग्राम फाइल्स, उसके बाद Java, हाँ ये Java है, उसके बाद इसके अंदर JDK 19 है मेरा, अभी 21 था क्या? 20 था, मैंने आपको 17 बोला ना, ये मेरा 19 है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, आप 17 करो। उसके बाद देखो बीन में जा रहा हूं, इतने फोल्डर्स के अंदर आया मैं, this PC, Windows, my program files, Java, JDK 19, bin. Bin में आने के बाद आपको दो फाइल्स दिखेंगी, ये देखो जे दबा रहा हूं, एक फाइल का नाम है Java, आपको दिखाई दे रही होगी, दूसरी फाइल का नाम है, ये देखो, एक फाइल का नाम है Java सी और एक फाइल का नाम है Java. देख लो दो फाइल्स हैं, एक का नाम Java है, एक का नाम Java सी। यही दो फाइल मेन है जो आपके प्रोग्राम को कंपाइल भी करेंगी, रन भी करेंगी। Java सी कंपाइल करेगी, Java रन करेगी, दो फाइल्स हैं, ये होनी ही चाहिए। अगर आप इंस्टॉल करने के बाद ये फाइल नहीं आई तो कोई फायदा नहीं आपको प्रोग्राम लिखने का, इसीलिए आपके इसमें ये दो फाइल्स होनी ही चाहिए, एक Java एक Java सी। तो ये दोनों फाइल हैं। लेकिन अब बात आती है कमांड प्रॉम्प्ट में आखिर लिखना क्या है। मैं आपको बताऊं कमांड प्रॉम्प्ट में आपको करना क्या है वो भी बताता हूं। सबसे पहली बात कि कमांड प्रॉम्प्ट जब आपका ओपन होगा तो आपको लिखना है Java सी। Java सी लिखने के बाद आप इसके आगे लिखोगे आपके प्रोग्राम का नाम, जैसे होम डॉट Java.
मतलब Java सी को उस फाइल को देना है। ये एक ऐप है, this is the application, और उसके साथ आपको क्या करना है, आपकी Java की जो फाइल है उसको साथ में रखना है। कंपाइल किसको करना है बताओगे तब तो कंपाइल करेगा ना, सिर्फ Java सी लिखोगे तो फायदा क्या है। कंपाइल किसको करना है वो भी आपको लिखना पड़ेगा, दोनों चीजें यहाँ पे लिखनी पड़ेगी। चलो कंपाइल किया, कंपाइल करने के बाद एक नई फाइल बनेगी, उसका नाम होगा होम डॉट क्या क्लास। अभी तो बताया एक नई फाइल बनेगी कंपाइल करने के बाद, उसका नाम होगा क्लास, ये बन जाएगी। अब रन किसको करना है, इसको रन करना है, तो आप लिखोगे Java और उस फाइल का नाम क्या है, होम, बस डॉट क्लास लिखने की जरूरत नहीं है, हो गया। आप कभी भी रन होम डॉट Java को मत करना, वो रन होगी ही नहीं, क्लास फाइल ही रन होती है। तो आपको कंपाइल करना है होम डॉट Java को और रन करना है इस फाइल को, बस इतना ही है। हाँ लेकिन आप बोलोगे चलो प्रोग्राम ही लिख देता हूँ, गलत प्रोग्राम एक बना दूं, मैं प्रोग्राम को आपको समझाऊंगा पूरा अच्छे से, लेकिन पहले एक बेसिक प्रोग्राम को ही बना देता हूँ Java का, दिखा देता हूँ कैसे बनता है। हेलो प्रिंट कराना है, आपने इससे पहले सी सी प्लस प्लस में शायद हेलो प्रिंट किया होगा, तो हेलो कैसे प्रिंट करते हैं देखो यहाँ पे Java में क्लास, क्लास का नाम मैं रख दे, मतलब Java का एक नियम है, अब बता रहा हूँ तो थोड़ा बता देता हूँ, इसको मैं फिर से डिटेल में बताऊंगा। Java का एक रूल है, आपने अगर और लैंग्वेजेस पढ़ी होंगी, C C plus plus Java लिखता हूं, C C plus plus Java. C programming में प्रोग्राम शुरू होता है वॉइड मेन से, ये लिखना ही पड़ता है, प्रोग्राम स्टार्ट होता है ना, ऐसा ही लिखना पड़ता है। सी प्लस प्लस में भी ऐसा ही है, वॉइड मेन लिखना पड़ेगा, यहां से हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होगा। ये क्या हो गया, सेम। लेकिन Java क्या बोलता है, मेरा भी प्रोग्राम वॉइड मेन से ही शुरू होगा, लेकिन आपको अगर किसी फंक्शन को लिखना है, ये मेन एक फंक्शन है, तो आपको किसी ना किसी क्लास के अंदर लिखना पड़ेगा, ये हमारा रूल है। मतलब आप कोई भी फंक्शन विदाउट क्लास बना ही नहीं सकते, आपको एक क्लास बनानी पड़ेगी। क्लास का नाम कुछ भी रख सकते हो यहाँ पे, जैसे मैं लिख देता हूँ नितिन, क्लास का नाम नितिन रख दिया। Java का रूल है, कोई भी फंक्शन अगर आपको बनाना है तो किसी ना किसी क्लास के अंदर बनाना पड़ेगा, ये नियम है। तो यहाँ पे कोई नियम नहीं था तो हमने डायरेक्ट वॉइड मेन लिखा, प्रोग्राम प्रिंटफ लिख दिया, प्रिंटफ, और यहाँ लिख दिया हेलो, तो हेलो प्रिंट हो जाता था। यहाँ पे लिख देते थे सी आउट और यहाँ लिख देते थे हेलो, यहाँ प्रिंट हो जाता था। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं, यहाँ लिखना पड़ेगा system dot out dot println और उसके अंदर आपको लिखना पड़ेगा हेलो, तब जाके वो प्रिंट होगा। ऐसा सिस्टम एक क्लास का नाम है, वो अभी पढ़ाऊंगा आगे, एक एक चीज बताऊंगा आखिर में ये क्या है। हाँ लेकिन Java ये बोलता है वॉइड के पहले आप पब्लिक भी लिखो और स्टैटिक भी लिखो। अब स्टैटिक क्या होता है ये तो स्टैटिक जब पढ़ाऊंगा आगे तो बताऊंगा ही। मतलब एक Java का बेसिक प्रोग्राम लिखने के लिए आपको इसके अंदर स्ट्रिंग ए आर जी एस वगैरह भी लिखना पड़ता है, हर प्रोग्राम में लिखना ही पड़ेगा। हेलो प्रिंट कराना है तो भी इतना बड़ा प्रोग्राम। और एक रूल क्या है Java का पता है, आपके फाइल का नाम और क्लास का नाम सेम होना चाहिए।
ये भी एक रूल है। मतलब आपके प्रोग्राम का नाम अगर नितिन, क्लास का नाम नितिन है, तो फाइल का नाम नितिन डॉट Java ही होना चाहिए। ये भी रूल है Java का, फाइल का नाम और क्लास का नाम सेम। लेकिन आप मेरे मुझसे सवाल पूछोगे कि अगर एक प्रोग्राम में चार क्लास है तो क्या नाम होना चाहिए फाइल का? हो सकता है ना ऐसा, ऐसा थोड़ी कि एक क्लास, एक फाइल में एक ही क्लास होगी, बहुत सारी क्लासेस हो सकती है। तो फाइल का नाम क्या रखेंगे फिर? फाइल का नाम और क्लास का नाम सेम होता है। उस समय ये देखना है मेन फंक्शन किस क्लास में है। मेन फंक्शन नितिन में है, क्योंकि हो सकता है एक क्लास और हो आपकी ए नाम की, एक क्लास और हो बी नाम की, हो सकता है। तो इस समय आप क्या देखोगे कि आपका मेन फंक्शन किस क्लास में है, बस बस वो देखो, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, वही फाइल का नाम होना चाहिए। दिखाता हूँ, एक प्रोग्राम बना दूं जल्दी से। क्लास, क्लास का नाम चलो नितिन ही रख देता हूँ, नितिन। आज मैं कोई फोल्डर नहीं बनाने वाला हूँ क्योंकि मैं एक फोल्डर बनाऊंगा, उसके अंदर सारे प्रोग्राम अपने बैच के रखूंगा। आप चाहिए तो वो पेन ड्राइव से ले सकते हो, या तो coding seekho ऐप के ऊपर जाके आप वहां से भी सारे प्रोग्राम डाउनलोड कर सकते हो, सारे नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पे नोट्स भी सारे मिल जाएंगे, जो कि मैंने एक यूनिवर्सिटी के नोट्स निकाले थे, वहाँ से मैंने खुद कुछ नहीं टाइप किया हुआ है, तो मेरे पर्सनल नोट्स नहीं है, मैं पहले ही बता रहा हूँ। वो जिस यूनिवर्सिटी से मैंने बहुत सारी जगह पढ़ा था, मुझे जो सबसे अच्छे नोट्स लगे वो मैंने वहाँ पर डाले हुए हैं। बस मैंने यूनिवर्सिटी का नाम हटा के अपना नाम डाला हुआ है, ये भी बता देता हूँ तो आपको लगेगा कि मेरे नोट्स हैं वो। तो अभी देखो इसके आगे क्या करना है, मैं यहाँ लिखता हूँ पब्लिक स्टैटिक, उसके बाद लिखता हूँ वॉइड मेन, उसके बाद लिखना पड़ेगा स्ट्रिंग, उसके बाद लिखना पड़ेगा ए आर जी एस, उसके बाद ये इस तरीके से लिखता हूँ। चेक कर लूँ ऑनलाइन, मैं वो दूसरे ऐप पे आने वाला था लेकिन अभी मैंने वो सेटअप किया नहीं, इसके लिए अभी टीम्स पे ही पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, ज्वाइन हुए हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। आ, इसका नाम मैंने रख दिया यहाँ पे नितिन, हाँ, लेकिन अभी सेव करते समय क्या नाम रखूँ, नितिन डॉट Java रखा। इसे डेस्कटॉप पे सेव करते हैं, नहीं तो ये किसी फोल्डर में, अभी ये कहाँ सेव हो रहा है, फेब्रुअरी बैच में, नहीं नहीं, ये हमारे प्रोग्राम है नए। इसको डेस्कटॉप पे सेव कर दिया। देख लेते हैं फाइल आ गई क्या, ये तो आई गई होगी, ये क्या, ये पुराना स्क्रीनशॉट है, ये फाइल आ गई नितिन डॉट Java नाम की। अब बात आती है इसको कंपाइल, मैंने लिखा क्या उसमें हेलो, नहीं, मतलब अंदर का मेन कोड तो बचा है, नहीं तो रन करने के बाद भी कुछ दिखेगा नहीं आपको। System dot out dot println, उसके बाद लिख देता हूं यहां पे हेलो, बस सेव किया। अब इसको रन कराने की बारी आए। रन कैसे करेंगे देखो, यहाँ पे मैं आता हूँ कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करने के लिए आपको तो मैंने बोला सीएमडी दबा दो, डायरेक्ट कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा, एंटर दबा के। यहाँ पे रन करना है। आपने इंस्टॉल किया होगा जा, Java, ये चेक करना है आपको कि आपका Java इंस्टॉल्ड है क्या, तो यहाँ पे सर्च करो Java, एंटर दबा दो, हाँ इंस्टॉल्ड है। वो देखो दो ऐप बताया मैंने, एक Java एक Java सी। अब सी एल एस दबा देता हूं मैंने, ये क्लियर करने के लिए C L S clear screen, command prompt को क्लियर करने के लिए सी एल एस दबाना। Java सी दबा के देखूं क्या, हाँ हो रहा है, मतलब ये इंस्टॉल हो चुका है, बस क्लियर हो चुका है। अब ये स्क्रीन आपके सामने है। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ Java सी, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो पाथ आपको दिखाई दे रहा है ना, ये अलग पाथ है, और मैंने प्रोग्राम सेव कहाँ किया है, डेस्कटॉप पे, फिर तो प्रॉब्लम हो जाएगी। इसको अभी मैं अपने प्रोग्राम का नाम लिखूं क्या, क्या नाम है मेरे प्रोग्राम का, नितिन डॉट Java, बस इतना ही लिखता हूं, नितिन डॉट Java. नहीं, ये बोल रहा है ऐसी कोई फाइल ही नहीं है यहाँ पे, ये हमको पता ही नहीं क्या है, ऐसी कमांड हमें नहीं पता। सही बात है ना, आप अगर ढूंढोगे उसे किसी और फोल्डर में तो कैसे मिलेगा, मैं तो डेस्कटॉप पे हूँ। अब आना है उस फोल्डर में, डेस्कटॉप पे आना है ना, सीडी लिखो चेंज डायरेक्टरी और लिख दो डेस्कटॉप, इसके बाद वाला फोल्डर जो है वो डेस्कटॉप है, आ गया। आप बोलोगे हमें नहीं पता चल रहा डेस्कटॉप का क्या पाथ है, आप चेक कर सकते हो। देखो यहाँ पे आओ, आपको पाथ जानना है ना, डेस्कटॉप पे क्लिक करो, किया, इधर आओ, अरे ये क्या हो रहा है, इधर आया, यहाँ पे ये पाथ मिल जाता है, रुको इस पे मैं राइट क्लिक करूँ, ये यहाँ पे शॉर्टकट है, आपको जिस पाथ में जाना है, रुको प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज में ये क्या पाथ आ गया, सी यूजर्स विकास सिंह और उसके अंदर डेस्कटॉप है। या फिर जैसे मान लेते हैं आपको, आप सारे प्रोग्राम सेव कर रहे हो किधर, डी ड्राइव में आया और आ, मैं आ गया दिसंबर वाली बैच में, ये पाथ है, देखो इधर, यहाँ से कॉपी कर लो, D slash nine thirty batch आ गया। पाथ के अंदर तो आया ही जा सक, कोई भी आ सकता है, तो आपको पता है पाथ क्या होता है, नहीं भी पता है तो भी बता रहा हूँ। एक सबसे आसान चीज बताऊँ आपको, पाथ वाला टेंशन ही आपका खत्म हो जाएगा। चेंज डायरेक्टरी लिखो, फिर पूरा पाथ कॉपी करके चेंज करो। जैसे आपको डी ड्राइव में जाना है ना, डी कोलन लगा के स्लैश लगा दो, अरे डी कोलन लिख दो खाली, बस। अभी आप डी ड्राइव में आ चुके हो, दिखाऊं, ये देखो दिख रहा है क्या, डी ड्राइव में आ चुके हो आप, क्लियर स्क्रीन। सी ड्राइव में जाना है, सी लिखो, कोलन लगाओ, आप सी ड्राइव में आ गए। चेंज डायरेक्टरी करके पीछे आओ, डी ड्राइव में आना है, डी लिख दो, कोलन लगा दो, आ गए डी। डी के अंदर कहाँ जाना है, सीडी लगा के चेंज करो। ड्राइव चेंज करने के लिए सीडी मत लगाना, डायरेक्टरी चेंज, फोल्डर चेंज करने के लिए सीडी लगाना पड़ेगा। सीडी आपको डी से अंदर किसके किसके अंदर जाना है तब सीडी यूज किया जाता है। ये बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम होती है, मतलब कॉलेज के टाइम पे हमको यही पढ़ाया गया था, सीडी लिखो चेंज डायरेक्टरी, उससे पाथ चेंज हो जाता है। लेकिन जब मैं सी ड्राइव में हुआ करता था या फिर डी में, तो मैं सी में जाना चाहता था तो नहीं जा पाता था। C colon slash program files में अगर मुझे जाना होता था तो मैं जा नहीं पाता था। हाँ, लेकिन सी डी नहीं लिखा, रुको सी डी भी लिखता हूँ, अभी भी नहीं जा पाता था।
ऐसे ही है ना पाथ, डी में ही हूं, देख लो एंटर दबाने के बाद भी सी में गया क्या? नहीं। सी डी से ड्राइव नहीं बदलते, ड्राइव बदलना है तो डायरेक्ट सी कोलन लगाओ, बदल जाएगा ड्राइव। अब आप आएगी नहीं प्रोग्राम फाइल्स में, देख लो। तो ड्राइव बदलने के लिए सी डी मत लिखना, लेकिन ये सब छोड़ो, ये सब के चक्कर में पड़ो ही मत। आप क्या करो, यहाँ पे कीबोर्ड से एक बटन दबाओ शिफ्ट, उसे दबा के रखो अगर आपका विंडोज़ 11 नहीं है तो, या फिर है तो भी दबा दो शिफ्ट, उसके बाद राइट क्लिक करो, यहाँ पे आ जाएगा ओपन इन टर्मिनल या फिर open power shell window here, दोनों में से कोई भी, दोनों कमांड प्रॉम्प्ट ही है। चलो क्लिक किया। अब अगर आप नोटिस करोगे ये जब ओपन होगा तो आपका पाथ ऑलरेडी सेट होगा, है सेट। अब चलो किसी और फोल्डर में जाता हूं, डायरेक्टली आप सीएमडी सर्च करके आओगे ना कुछ और ही पाथ आता है, लेकिन अगर आप जैसे आ गए, मान लेते हैं सी दिस पीसी के अंदर मैं आया, ई ड्राइव में आया, मान लेते हैं और किसी फोल्डर में जैसे यूट्यूब चैनल इसमें गया, और फोल्डर मुझे दिख रहे हैं c programming, आया यहाँ पे। अब यहाँ आने के बाद देखो यहाँ पे शिफ्ट दबा के राइट क्लिक करता हूँ, ये देखो शिफ्ट दबाया, राइट क्लिक किया, क्या आया ओपन इन टर्मिनल। इस पे जैसे ही क्लिक कर रहा हूँ आप देखोगे अब जो पाथ आएगा वो देखो, उस पाथ में हम डायरेक्ट आ गए, सीडी वगैरह वाला टेंशन खत्म। उससे भी आसान बताऊं, उससे आसान बताता हूं, इससे भी आसान। आप क्या करो, इधर सर्च करो सीएमडी, बस एंटर दबा दो। अब जो सीएमडी खुलेगा ना वो इसी पाथ पे खुलेगा, ये देखो डायरेक्ट ऊपर डालो सीएमडी, एंटर दबा दो, बात खत्म। ये तो और आसान है, आप कितने भी कोई भी फोल्डर में रहो। अब इस फोल्डर के अंदर किसी भी प्रोग्राम, अभी तो बहुत बड़ा नाम है, अब इस फाइल का नाम जो होगा वो लिखूंगा तो ये चलने लग जाएगा। कॉपी किया और यहाँ पे लिख के देखते हैं कहाँ गया, नहीं ऐसे नहीं चलेगा ये प्रोग्राम, ये ये है ना एम पी फोर या कुछ फाइल, उसका वो एक्सटेंशन होगा, ये ऐसे नहीं चलेगी। कोई टेक्स्ट फाइल होती तो ओपन हो जाती वो, मुझे ये बोलना है आपसे। हाँ तो उसी तरीके से अब डेस्कटॉप पे मैंने नितिन डॉट Java रखा हुआ है, शिफ्ट प्रेस करके राइट क्लिक किया, ओपन पावर। अब मैं शिफ्ट बिना प्रेस किए भी राइट क्लिक करूँ तो भी आ रहा है ओपन इन टर्मिनल, क्योंकि ये विंडोज़ 11 में उन्होंने दे दिया है फीचर, उससे पहले नहीं हुआ करता था। तो मैं शिफ्ट वाली बात बता ही देता हूँ, जिसका होगा होगा, जिसका नहीं होगा नहीं होगा, नहीं तो फिर बाद में आप बोलोगे अरे सर बिना दबाए भी हो रहा है, वो आप देख लेना अपने हिसाब से। क्लियर कर लिया स्क्रीन। अब मैं लिखता हूँ मेरे प्रोग्राम का क्या नाम है, नितिन डॉट Java, लिख के देखते हैं क्या होता है। नितिन डॉट Java डायरेक्ट लिख रहा हूँ, आप देखोगे वो प्रोग्राम वो हो जाएगा ओपन। कोई भी फाइल होती है तो ओपन हो जाती है, मतलब डबल क्लिक करके उस फाइल को ओपन किया जा सकता है, या तो कमांड, पहले माउस नहीं हुआ करते थे, पहले माउस नहीं हुआ करते थे और कीबोर्ड जैसा सिस्टम भी होता था तो ऐसे ही होता था, तो हम ऐसे ही एप्लीकेशन को रन करते थे। अभी आप क्या करते हो, डबल क्लिक करते हो, ओपन हो जाता है। पहले नहीं था ये सब, पहले ऐसे किया जाता था फाइल को ओपन इस मेथड से, कमांड प्रॉम्प्ट। तो ये कमांड प्रॉम्प्ट है। यहाँ आने के बाद, लेकिन आपने नितिन डॉट Java लिखा वो तो खुल गई, खोलना नहीं, उसको कंपाइल करना है। कंपाइल करने के लिए आप क्या लिखोगे पता है? Java सी। अब आपके दिमाग में एक सवाल पता नहीं आएगा कि नहीं आएगा, ये जो Java सी मैंने लिखा हुआ है ये किस फोल्डर में, पहले आप बताओ ये किस फोल्डर में, ऑनलाइन वाले भी बता सकते हो। ये फोल्डर है, ये जो फाइल है Java सी, ये है प्रोग्राम फाइल्स के अंदर, Java के अंदर, JDK के अंदर, बीन के अंदर, बराबर।
बिन
ये तो बहुत अंदर है, तो यहां कैसे चलेगी? है तो उधर ना, चलेगी कैसे? ये जो फाइल्स है ना, ये ऐसी फाइल्स है जो कहीं से भी चलाई जा सकती है। आपने इंस्टॉल किया है Java को, उस समय पाथ भी सेट हो चुका है। एक कंसेप्ट है पाथ सेट करने वाली, अलग से पाथ सेट करना पड़ता है Java में, अभी नहीं पढ़ाऊंगा मैं, आपका बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा, छोड़ दो। अभी डायरेक्ट लिखता हूं Java सी, हमारे प्रोग्राम का आगे बताऊंगा, लेकिन उसको मुझे दो तीन दिन के बाद बताना ही पड़ेगा। नितिन डॉट Java करते हैं कंपाइल, एंटर बटन दबाऊं, देखते हैं क्या कोई नई फाइल क्रिएट होती है क्या। एंटर दबाया, देखते हैं, हाँ हो गई, क्लास फाइल ओपन हो गई। रन किसे करना है तुम बताओ, डॉट Java को या डॉट क्लास को? डॉट Java को। लेट आए थे आज।
दोनों भी नहीं।
कम रन किसको करना है तुम बताओ? क्लास फाइल को रन करना है, ध्यान रखो। मैंने क्या बोला आपसे, कंपाइल करना है आपकी डॉट Java फाइल को, जो मैंने कर लिया। रन किसको करना है? डॉट क्लास फाइल को। हाँ, लेकिन डॉट क्लास लगाने की जरूरत नहीं। रन करने के लिए क्या लिखते हैं, क्या लिखते हैं बता सकते हो तुम? हाँ क्या लिखते हैं बोलो, अभी बताया ना, Java लिखना पड़ेगा बस, और नितिन। मैंने आपको बोला ना दो फाइल, मैंने अभी जब Java को इंस्टॉल किया तो दो फाइल दिखाई आपको, ऐसे गोल करके लाल कलर में दिखाई भी थी मैंने, एक Java सी थी और दूसरी Java थी। मैंने बोला कंपाइल करने के लिए Java सी, रन करने के लिए Java. आसान है, कोई टफ नहीं है, सुनोगे तो सब समझेगा। ये देखो इसको रन किया है, हेलो प्रिंट हुआ, ये देखो हो गया ना प्रोग्राम। ऐसे ही रन करने हैं अपने को प्रोग्राम सारे।
ये तरीका है Java के प्रोग्राम को रन करने का, और ऐसे ही आपको सीखने को मिलेगा। बहुत ज़्यादा अभी डिटेल में मैं जा नहीं रहा हूँ अभी फ़िलहाल स्टार्टिंग में, धीरे धीरे करके मैं और भी चीज़ें बताऊंगा आपको कि कौन से फाइल को मैंने क्यों लिखा। एक रूल कुछ बता देता हूँ आपको, ये जो क्लास होती है ना Java में, जितनी भी क्लासेस हैं सबका पहला लेटर कैपिटल होता है। आप बोलोगे कैपिटल मतलब, अगर क्लास का नाम है जैसे कि दिखाता हूँ, आपकी किसी क्लास का नाम है array index out of bounds exception, अगर आपको लिखना है मान लो, तो ऐसे आएगी क्लास, एरे का ए कैपिटल, इंडेक्स का आई कैपिटल, आउट का ओ कैपिटल, ऑफ का ओ कैपिटल, बाउंड्स का बी कैपिटल, एक्सेप्शन का एक्स ई कैपिटल, सॉरी। ये क्लास है। Java की जितनी भी क्लासेस होती है सबका पहला लेटर कैपिटल होता है। ये भी क्लास का नाम है Java के, मैंने लिख दिया, दिखा दिया। अरिथमेटिक एक्सेप्शन में ए कैपिटल होगा और एक्सेप्शन का ई कैपिटल होगा। समझ रहे हो बात को क्या बता रहा हूं मैं, ये ध्यान रखो। हाँ, मतलब Java जो है वो कैमल केस नोटेशन को फॉलो करता है। कैमल कैसा होता है, ऐसा ना, ऐसा ना, कैमल केस नोटेशन, तो ये ऐसे ऐसे टाइप का है। स्नेक केस नोटेशन पता है, स्नेक वो ऐसे होता है, अगर python में यूज करते हैं उसे, देखो array index out of bounds exception, ये है स्नेक केस नोटेशन। एक होता है Pascal case notation. Pascal case में ये पास्कल ही है देखा जाए तो, ये वाला पास्कल केस है, ये जो मैंने बताया। कैमल केस में क्या होता है कि पहला वर्ड स्मॉल, बाकी के सारे कैपिटल। जैसे एरे का ए स्मॉल हो गया, इंडेक्स का आई कैपिटल, आउट का ओ कैपिटल, सारे कैपिटल, सिर्फ पहला स्मॉल वर्ड का पहला, दूसरे वर्ड से सारे कैपिटल। तो Java ने क्या किया, दोनों को यूज किया है, कैमल केस को भी और पास्कल केस को भी। आप बोलोगे कैसे? Java के जितने भी फंक्शंस हैं readymade pre defined function, function भी पढ़ाने वाला हूं मैं आपको, लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जिसे बताना ही पड़ेगा, भले समझे ना समझे, Java में ऐसा होता है। तो इसके लिए कुछ चीजें हो सकती है। हाँ, बस मैं आपको बता रहा हूँ फंक्शन किसको बोला जाता है। जैसे मैंने लिख दिया अमित, उसके आगे दो ब्रैकेट्स लगा दिया, ये फंक्शन है, ये क्लास के अंदर होगा, क्लास का नाम कुछ और होगा, नितिन होगा मान लेते हैं। क्लास अलग और फंक्शन अलग, फंक्शन क्लास के अंदर बनता है, Java में ये रूल है, ये फंक्शन है। हाँ, तो Java के जितने भी फंक्शंस हैं, जैसे सेट डिस्प्ले नाम का फंक्शन है तो वह ऐसा है, सेट का एस स्मॉल, डिस्प्ले का डी कैपिटल, मतलब पहला लेटर स्मॉल होगा, आगे के सारे लेटर्स कैपिटल होंगे। हम पहचानने में बड़ी आसानी होती है। क्लास का पहला लेटर भी कैपिटल, सारे कैपिटल। तो देखा जाए तो ये पा, पास्कल केस नोटेशन हो गया और ये वाला कैमल केस, लेकिन किताब में हम पढ़ते भी हैं तो कैमल केस नोटेशन दिया होता है, लेकिन वो पास्कल केस भी है और कैमल केस दोनों है। तो इसको फॉलो करता है Java, इसीलिए इनके लेटर्स ऐसे होते हैं। तो एक ये बात भी ध्यान रखो, देख लो ये कैसे लिखा है मैंने, ये स्मॉल है बाकी के कैपिटल। और कुछ जैसे सेट माउस लिसनर, ये भी एक फंक्शन है Java में, तो आप लिखोगे सेट का एस स्मॉल, माउस का एम कैपिटल, लिसनर का एस। मतलब क्या होता है, ये कौन सा फंक्शन है पता है? जैसे माउस आप लेके गए किसी बटन पे, तो ले जाना, मूव करना अलग हो गया, एग्जिट करना अलग हो गया, वहां से हटना। प्रेस करने पे क्या होना चाहिए वो भी लिख सकते हो, रिलीज करने पे क्या होना चाहिए वो भी लिख सकते हो, और माउस को घुमाने पे क्या होना चाहिए वो अलग होता है, ड्रैग्ड बोला जाता है। आप रगड़ते हो जब माउस को बटन पे क्लिक करके रगड़ते हो तो कुछ ड्रॉ हो जाना चाहिए या फिर कुछ हो जाना चाहिए, या फिर एक फाइल मतलब एक लॉगिन स्क्रीन का जो लॉगिन का टेक्स्ट फील्ड है वो दूसरी जगह चला जाए, कुछ भी कर सकते हो आप। ये किसके काम आएगा, जिसको आप ऐप बना के दोगे वो भी डायरेक्ट कुछ भी कर सकता है, कलर चेंज भी, सब कुछ पॉसिबल है। Java को रोबस्ट बोला जाता है, मतलब किसी भी सिचुएशन पे चलने वाली ही रोबस्ट होती है, ये चीजें हैं। तो ये ओवरव्यू मैंने आपको दिया। ये क्लास फाइल बनी, हम एक फोल्डर बनाएंगे अलग से, और उसके बाद एक एक जो, हाँ आप चलो एक लास्ट सवाल है मेरा आपसे, इस प्रोग्राम को देखो, मुझे आपसे सिर्फ ये पूछना है कि इस पूरे प्रोग्राम में कितनी क्लासेस आपको दिखाई दे रही है, बस इसका जवाब सब लोग सही नहीं दे पाएंगे।
एक।
चलो एक ने बोला एक, तुम बोलो चार तुम्हें दिख रही है, हाँ तीन तुम्हें, एक। क्या लगता है सबका सही होगा या किसी एक का सही होगा? एक का ही होगा ना, पढ़ाया सबको है मैंने, तुम दोनों बोलो पीछे। एक है, एक, तो इसमें टोटल तीन है क्लास। कैसे दिखा देता हूं, ये ये भी क्लास है, इसका पहला लेटर कैपिटल है ना, इसका भी पहला लेटर कैपिटल है। ये पहले से बनाई गई क्लासेस है, हमें यूज करना है। दिख रहा है क्या? और आप जब प्रोग्राम लिखते हो ना, सिस्टम का स्मॉल लिखते हो और रन करते हो, एरर आ रही है, अरे क्या सर ने तो भी सेम टू सेम मैं भी यही लिख रहा हूँ फिर भी गलत हो रहा है, क्योंकि आप ये गलती कर रहे हो। हंड्रेड परसेंट पहली गलती बच्चों से ये होती है। अब बता दिया है फिर भी यही होगी, बताया ना मैंने, फिर भी यही गलती होगी आपसे। अब टाइप करना तब मुझे बोलना आपसे गलती हुई कि नहीं, ये भी बता रहा हूं।
तो आज इतना ही होगा, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ाना है स्टार्टिंग में, थोड़ा आपको आदत लगने दो। इसको पहले इंस्टॉल वगैरह कर लो, थोड़ा सा आप आदत बना लो इसकी, एक ऐसे हेलो कम से कम प्रिंट करा लो, थोड़ी आदत बना लो, Java सी वगैरह लिखो, थोड़ा एक बार आपको हाथ चल गया तो फिर मज़ा आता है आपको समझने में भी और मुझे पढ़ाने में भी, दोनों को मज़ा आना चाहिए, सिर्फ आपको ही नहीं मुझे भी। तो इसलिए बाकी का हम अपने अगले लेक्चर में देखेंगे। ग्रुप पे आ जाएगा मैसेज कब होगा क्लास, और जो होगा वो। ये लेक्चर रिकॉर्ड किया है, आप coding seekho ऐप पे जाओ, ऐप पे जाने के बाद बैच ऑप्शन दिखेगा, जो लोग Java के बैच में उनको वो लोग दिखेंगे उसके अंदर, उस बैच पे क्लिक करो। अगर आप ऐड नहीं हो coding seekho और Java की बैच में तो उनको बोलना, वो ऐड कर लेंगे आपको। ऐड हो जाओ, वहाँ पे जाओगे आपको सारे वीडियोज़ मिलेंगे, पिछला मिला, ये मिला, जो लॉगिन करेगा सिर्फ उसको मिलेगा। हाँ चलो फिर बाय सबको। हाँ लेकिन उसमें अगर आपने गलती की ऐप में स्क्रीन रिकॉर्ड करने की, डाउनलोड करने की, या फिर और कोई गलती की, तो ब्लॉक हो जाओगे हमेशा के लिए। ये मैंने नहीं, वो वैसा ही है, वो ऐप ही वैसा है। अभी तक सात लोग ब्लॉक हो चुके हैं उसमें। फिर वो लोग मुझे बोलते हैं अनब्लॉक करने को, तो मैं कर देता हूँ, लेकिन ये गलती मत करो, बार बार ब्लॉक मत हो। एक आधे बार ठीक है आपने कोशिश की, नहीं होगा कुछ भी, स्क्रीनशॉट भी नहीं। जैसे आप बहुत सारे ऐप्स जानते होंगे जहाँ आप स्क्रीनशॉट नहीं खींच सकते, जहाँ आप जैसे आप गूगल पे या फ़ोन पे यूज़ करते हो उधर भी नहीं होता कभी कभी, पता नहीं मुझे, कहीं कहीं नहीं होता, भीम पे नहीं होता। तो वैसा ही हो, सिक्योर है, आप रिकॉर्ड उसको डाउनलोड नहीं कर सकते, रिकॉर्ड नहीं कर सकते, कुछ नहीं हो सकता। हाँ आप ऐसा कर सकते हो कि दूसरे मोबाइल से ऊपर से रिकॉर्ड कर सकते हो, ये होगा, बाकी कुछ नहीं होगा। चलो फिर बाय सबको।